हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ सब अच्छे होंगे। आज हम इस वीडियो में स्टार्ट कर रहे हैं प्रश्नावली 8.1 का Question Number 9। इससे लास्ट वीडियो तक हमने 8 क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए हैं। तो देखो इस क्वेश्चन में हमें क्या दिया है और क्या ज्ञात करना है। देखो हमें गिवन है टेन ए बराबर एक बट्टा रूट तीन और राइट एंगल मतलब समकोण हमें बी दे रखा है, मतलब 90 डिग्री का मान बी कोण है ना, बी कोण का मान कितना है 90 डिग्री, ठीक है। और टेन ए का मान दे रखा है एक बट्टा रूट तीन। टेन ए का सूत्र क्या, क्या होता है, मतलब टेन थीटा का सूत्र क्या होता है, लंब बट्टा आधार, एल बट्टा ए, मतलब हमें लंब का मान दे रखा है और आधार का मान दे रखा है। अब देखो एंगल ए ले रखा है ना, तो एंगल हमने लिया ये ए है ना, एंगल ए ये लिया ना, तो इसके जस्ट सामने भुजा, सम्मुख भुजा क्या है बी सी, ये हो जाएगा लंब। तो देखो ये तो हो गया लंब, ठीक है। अब जो 90 डिग्री होता है ना, इसके सामने वाली भुजा फिक्स होती है हमेशा ही, वो क्या होता है, कर्ण होता है, तो ये हो गया कर्ण। अब देखो अगर एंगल ए लिया ना हमने, तो इसके जो संलग्न भुजा एडजेसेंट भुजा, वो एक तो हो गई कर्ण, दूसरी वाली जो बच गई ना वो हो जाता है आधार अर्थात बेस, ये हो गया बेस है ना, ठीक है, आधार। अब ये हमने फिक्स कर लिया एंगल ए के हिसाब से। अब देखो हमें दिया है टेन ए बराबर एक बट्टा रूट तीन, मतलब लंब बट्टा आधार का मान दिया है हमें। लंब क्या है, ये रहा एक, तो इसकी जगह मैं रख देता हूँ मान एक, और आधार क्या है रूट तीन, तो इसकी जगह मैं रख देता हूँ रूट तीन। अब हमारे पास में क्या नहीं है, कर्ण नहीं है। कर्ण कैसे ज्ञात करेंगे, हाइपोटेनियस हम पाइथागोरस प्रमेय के द्वारा ज्ञात करते हैं, और पाइथागोरस प्रमेय क्या होती है, कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर, ठीक है। तो देखो जब भी हमें समकोण त्रिभुज दिया हुआ हो और ऐसा क्वेश्चन हो, उसमें हमें ऐसा मान दिया हो जैसे टेन का दे दिया इसमें, या फिर कोट का भी दे दे, किसी का भी एक का दे देता है ना, उसमें से हमें दो ही भुजा ज्ञात होती है। तो तीसरी भुजा ज्ञात करने के लिए समकोण त्रिभुज में हम पाइथागोरस प्रमेय लगाते हैं और उससे मान ज्ञात करते हैं, ठीक है। तो पाइथागोरस प्रमेय क्या होती है वो मैंने आपको अभी बताया है, कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर। अब जो जो मान दिया है वो ज्ञात वो लिख देंगे और बाकी ज्ञात कर लेंगे। ए सी कर्ण का मान क्या है, ए सी का होल स्क्वायर, आधार का मान ए बी, तो ये हो गया ए बी का स्क्वायर प्लस लंब का मान क्या है बी सी, ये बी सी का होल स्क्वायर, ठीक है बच्चों। उसके बाद में जो मान है वो तो रख देते हैं, दिया हुआ है तो, अन्यथा ए सी की ऐसे भुजा रख देंगे। हमें कर्ण का मान दिया नहीं है तो ये सेम टू सेम रख दिया। अब देखो ए बी का स्क्वायर मतलब किसका, रूट तीन का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर मतलब एक का स्क्वायर, ये हो गया एक का स्क्वायर। <clears throat> अब देखो बच्चों, जब भी अंडर रूट की संख्या हो उसका हम स्क्वायर करें तो उसका अंडर रूट हट जाता है और वो सेम की सेम संख्या बच जाती है। तो रूट तीन का स्क्वायर करेंगे तो रूट हट जाएगा और वो संख्या बचेगी तीन, है ना, प्लस एक का स्क्वायर करेंगे तो एक, और ए सी स्क्वायर ऐसे का ऐसा, ठीक है। अब इन दोनों को ऐड किया तो ये हो गए चार, ये मान आ गया ए सी की घात दो का। लेकिन हमें किसका चाहिए, ए सी का चाहिए ना, तो जब भी यहाँ से स्क्वायर उठाएंगे ना एक तरफ से तो दूसरी तरफ आ जाएगा रूट, है ना, और चार का रूट निकालेंगे तो वो कितना निकलेगा, दो। तो हमारे भुजा ए सी का मान आ गया दो, है ना। यहाँ पे यूनिट भी आप लगा सकते हो, जैसे के लगा सकते हो ना एग्जाम्पल के लिए, तो यहाँ पे सब पे के के आ जाएगा। लेकिन जब हम अनुपात में लिखेंगे ना इसको, जैसे साइन थीटा है इसके अनुपात में लिखेंगे लंब बट्टा कर्ण, तो जब वो अनुपात लिखेंगे तब वो जो इकाई है वो कट जाएगी, तो लिखने से कोई मतलब नहीं है, नहीं लिखो तो भी चलता है इस प्रश्नावली में, ठीक है। तो ये आ गया ए सी का मान हमारे दो, तो मतलब कर्ण का मान भी निकाल लिया। अब हमें जो क्वेश्चन में पूछा है ना वो हम ज्ञात कर देंगे, ठीक है। तो देखो पहले साइन ए और कोस सी, मतलब एक तो एंगल साइन ए है इसके हिसाब से निकालना है, दूसरा कोस सी के हिसाब से निकालना है। साइन और कोस के अलावा हमें कुछ नहीं दे रखा है ना। तो देखो साइन ए मैं अलग अलग निकाल लेता हूँ, पहले साइन ए का मान निकालता हूँ। तो साइन ए, साइन का सूत्र क्या होता है, लंब बट्टा कर्ण, एल बट्टा के, लाल बट्टा कक्का वाले से जो सूत्र है उसे निकाल लेंगे। तो लंब का मान तो कितना है बच्चों, देखो अगर एंगल ए ले रखा है ना तो हम भी क्या लिए लेंगे ए, और ए के सामने वाली भुजा क्या होती है, लंब, और यहाँ पे लंब क्या है, एक, ठीक है बच्चों। बट्टा कर्ण का मान कितना है, दो, मतलब हमारे साइन ए का मान कितना आ गया, एक बट्टा दो। इतना आया समझ में। अब देखो कोस सी, किसका मान निकालेंगे, कोस सी का। अगर कोस सी है ना एंगल, सी एंगल है, तो हम क्या लेंगे, एंगल सी लेंगे, ए मत ले लेना नहीं तो गलत हो जाएगा, ये बात आप ध्यान में रखना। अगर एंगल सी दिया है तो सी लेंगे। अब एंगल सी लेंगे तो इससे फर्क क्या पड़ेगा, इससे फर्क ये पड़ेगा जो लंब था वो तो आधार हो जाएगा और जो आधार था वो लंब हो जाएगा, एक दूसरे में चेंज हो जाएंगे, उल्टे हो जाएंगे। जो पहले लंब था वो अब आधार हो जाएगा, ठीक है। एंगल सी लिया तो सी के सामने वाली भुजा ए बी, अब क्या है, लंब, और पहले क्या था, आधार। इतनी बात समझ में आई। तो कोस सी, कोस सी का सूत्र क्या होता है, देखो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। कोस सी का सूत्र होता है आधार बटा कर्ण, ए बटा के। अब देखो आधार क्या है इस बार, ये कर्ण तो फिक्स है हमेशा ही, है ना, नब्बे डिग्री के सामने वाली भुजा क्या होती है, कर्ण होती है, तो ये तो फिक्स हो गई, ये चेंज नहीं होने वाला, चाहे आप कोई सा भी एंगल लो, ठीक है, ये ऑलरेडी फिक्स हो गई। तो देखो अब ये बी सी है ना, ये क्या हो गई, आधार हो गई, एडजेसेंट भुजा, संलग्न भुजा, एक संलग्न भुजा तो सी के है वो क्या है, कर्ण है, और दूसरी जो बच गई वो क्या है, आधार। तो देखो आधार का मान कितना है, एक, फिर बट्टा कर्ण का मान दो, कोस सी का मान भी क्या आ गया, एक बट्टा दो। अब देखो अब आगे क्या, कोस ए का मान निकालेंगे। कोस ए मतलब इस बार कौन लेंगे, ये, ठीक है, हमें जो जो पूछा है ना उस हिसाब से पहले सारों के मान निकल लिख लेते हैं, उसके बाद में क्वेश्चन में डायरेक्ट पुट कर देंगे, ठीक है बच्चों। अब देखो कोस ए, कोस ए, तो एंगल ये लेंगे ए वाला, ठीक है, सूत्र तो वही रहेगा आधार बटा कर्ण कोस का। तो, तो अब देखो आधार क्या हो जाएगा, ये वाली भुजा हो जाएगी अंडर रूट तीन बट्टा, देखो कर्ण क्या है दो, तो कोस ए का मान क्या आ गया अंडर रूट तीन बट्टा दो। अब देखो साइन सी, क्या बच्चों साइन सी, तब एंगल ये लेंगे हम, साइन सी का। साइन सी का सूत्र तो वही रहेगा साइन का, तो लंब बट्टा कर्ण। और अब देखो एंगल ये है ना लंब, तो क्या एंगल ये है तो लंब क्या हो जाएगा ए बी, और ए बी का मान क्या है अंडर रूट तीन, और कर्ण फिक्स है दो। तो हमने ये सारे मान नोट कर लिए। अब देखो फॉर्मूले में जो हमें जो क्वेश्चन दिया उसमें पुट कर देंगे। जैसे पहला पार्ट है ना वो फाइंड करते हैं पहले, तो पहला पार्ट ये है ना, तो ये क्या है साइन ए और cos C plus cos A और साइन सी, ये है पहला पार्ट, इसको सॉल्व करते हैं। साइन ए का मान क्या है, ये रहा एक बट्टा दो, तो इसकी जगह हमने क्या रख दिया एक बट्टा दो। अब कोस सी, कोस सी का मान क्या है एक बट्टा दो। देखो जब कुछ भी साइन नहीं दिया हो तो इनके बीच में क्या होता है मल्टीप्लाई का साइन होता है, तो गुणा एक बट्टा दो। अब प्लस है ना तो प्लस कोस ए, ये रहा कोस ए, इसका मान कितना है अंडर रूट तीन बट्टा दो। अब गुणा साइन सी का मान क्या है अंडर रूट तीन बट्टा दो। अब देखो एक को एक से गुणा करेंगे तो क्या आएगा एक, और दो को दो से गुणा करेंगे तो चार। मतलब अंश वाले को अंश वाले से गुणा करना है और हर वाले को हर से गुणा करना है, ठीक है बच्चों। प्लस है तो प्लस, अंडर रूट तीन को अंडर रूट तीन से गुणा करेंगे तो क्या हो जाएगा अंडर रूट हट जाएगा। सेम यही बात हो गई कि अंडर रूट तीन का स्क्वायर कर दो है ना, तो ये रूट हट जाता है और वो संख्या सेम बच जाती है। तीन, दो को दो से गुणा किया तो चार। अब देखो यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है, जब एलसीएम लेते हैं हम और जब हर का मान समान हो संख्याओं का, जैसे ये दोनों संख्या है इनमें हर क्या है चार, तो एलसीएम आ गया चार, तो ऊपर वाली भी संख्या भी सेम की सेम लिख देंगे अगर हर सेम है तो, ठीक है। तो देखो एलसीएम तो आया चार, तो ऊपर वाली भी सेम टू सेम रख दो, एक प्लस तीन मतलब चार बट्टा चार। चार बट्टा चार का मतलब क्या होता है एक, ये कट के आ गया आंसर एक, ये हो गया सोल्व हमारे। अब देखो इसका सेकंड पार्ट करते हैं, पहले इतना नोट करो उसके बाद में मैं रब करके लिखता हूँ। अब सेकंड पार्ट करते हैं। सेकंड पार्ट हमें क्या दे रखा है कोस ए और cos C minus sine A और साइन सी। देखो हमने लिख रखा है पहले से ही, निकाल रखा है, जो जो दिया है क्वेश्चन में उसका मान रख देते हैं। Equal cos A, cos A का मतलब ये रहा अंडर रूट तीन बट्टा दो, ये लो अंडर रूट तीन बट्टा दो गुणा कोस सी, कोस सी का मान क्या है एक बट्टा दो, तो ये एक बट्टा दो। अब माइनस है तो माइनस, साइन ए का मान भी क्या है एक बट्टा दो, साइन सी का मान क्या है अंडर रूट तीन बट्टा दो, तो गुणा अंडर रूट तीन बट्टा दो, ये मान रख दिया। अब देखो अंडर रूट तीन को एक से गुणा करेंगे तो ये क्या हो गया अंडर रूट तीन, दो को दो से गुणा करेंगे तो चार, माइनस अंडर रूट तीन एकम अंडर रूट तीन, ये भी चार। अब देखो एक तो प्लस का है एक माइनस का सेम है ना, तो ये कट गए, कट गए मतलब आंसर क्या आ गया जीरो। अंडर रूट तीन बट्टा चार में से माइनस अंडर रूट तीन बट्टा चार घटाएंगे तो क्या बचेगा जीरो बचेगा, तो आंसर आ गया जीरो। नोट करो, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं अगले वीडियो में।